हेलो एवरीवन, मेरा नाम तौसीफ़ है और ये Hotel Booking Website की नाइनटीन्थ वीडियो है। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने User Login सिस्टम को इम्प्लीमेंट किया था और इस वीडियो में हम करेंगे क्या कि बैकएंड पे काम करेंगे और जितने भी यूज़र्स रजिस्टर्ड हुए हैं उनको हम बैकएंड में कैसे मैनेज करेंगे उन चीज़ों को देखेंगे। किसी भी यूज़र को अगर हमें बैन करना है तो हम किस तरीके से करेंगे, यूज़र को डिलीट करना है तो किस तरीके से किया जाएगा, और साथ ही साथ हम फ्रंट एंड पे शटडाउन मोड को एक्टिव इनएक्टिव करके टेस्ट करेंगे कि अगर शटडाउन मोड को बैकएंड पे ऑन कर दिया हमने तो फ्रंट एंड पे क्या बुकिंग होगी या नहीं होगी। यहाँ पे सिर्फ एक प्री रिक्विसाइट है कि आपको डीबगिंग अच्छे से आनी चाहिए। इस वक्त हम जैम्प में एच डी डॉक्स फोल्डर के अंदर एच बी वेबसाइट नाम के फोल्डर में हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इधर आ जाते हैं अपने वेब ब्राउज़र पे। यहाँ पे मान लीजिए हम सेटिंग्स में आकर शटडाउन मोड को एक्टिवेट कर दें, तो हम चाहते हैं यहाँ पे हेडर के ऊपर एक नोटिफिकेशन हमें दिखने लगे कि बुकिंग्स आर टेम्प्रेरी क्लोज्ड करके, ठीक है, जिससे हमें समझ में आ जाए कि हाँ हमारी बुकिंग्स अभी नहीं हो सकती हैं और ये बुक नाउ का जो बटन है जिन जिन जगहों पर भी है वो गायब हो जाए। अगर ये रूम्स पेज पे है तो रूम्स पेज पे भी ये गायब हो जाना चाहिए, ठीक है। सिर्फ मोर डिटेल्स का पेज रह, अ, सिर्फ मोर डिटेल्स का बटन रहेगा और बाकी ये जो बुक नाउ वाला बटन है वो गायब हो जाएगा, ठीक है, और ऊपर एक नोटिफिकेशन दिखे। तो इस चीज़ को चलिए इंप्लीमेंट करते हैं। इधर आ जाते हैं वी एस कोड पर, देन इसके बाद आई एन सी के अंदर लिंक्स में यहाँ पर देखिए सेटिंग्स वाली जो टेबल थी उसका डेटा हम फेच करा रहे थे, और अगर आपको याद हो तो सेटिंग्स ये रहा, एच बी वेबसाइट में सेटिंग्स वाला जो हमारा टेबल है इसमें शटडाउन नाम का एक कॉलम बनाया हुआ है हमने, ठीक। तो उसका डेटा तो यहाँ पे फेच हो ही रहा है, हमें बस यहाँ पे कंडीशन देनी है। हमने कहा इफ़ डॉलर सेटिंग्स आर, यहाँ पे सेटिंग्स आर में अगर शटडाउन नाम का जो इंडेक्स है वो ट्रू है, ठीक। यहाँ पे आप चाहो तो इक्वल्स टू इक्वल्स टू वन लिखो, चाहे तो मत लिखो, ठीक है। अगर इसकी वैल्यू वन है तो ये उसको ट्रू कंसिडर करेगा और ये इफ ब्लॉक एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक। तो हमने कहा एको करा दो। एको क्या, एको क्या कराना है, हमने कहा एक अलर्ट बार एको करा दो। यहाँ पर हम एक डिव ले लेते हैं, डिव, इस डिव में कुछ क्लासेस डाल देते हैं जैसे बी जी डेंजर, इसके बाद text dash centre, then P dash two यानी कि पैडिंग आ जाए, और एफ डब्ल्यू डैश बोल्ड यानी कि फॉन्ट वेट बोल्ड हो जाना चाहिए। इसके अंदर जो भी चीज़ हम लिखेंगे उसके साथ ये चीज़ें होनी चाहिए। देन यहाँ पर हम लिख देंगे बुकिंग्स आर टेम्परेरीली क्लोज्ड। इसको सेव कर देते हैं, इधर आ जाते हैं, रिफ्रेश करते हैं। फिलहाल तो हमें कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं, लेकिन अगर इधर आकर शटडाउन मोड को हम एक्टिवेट कर दें और अब अगर हम पेज को रिफ़्रेश करेंगे तो देखिए हमें ये बुकिंग्स आर टेम्परेरी क्लोज दिख रहा है। हम किसी भी पेज पे जाएंगे हमें ये चीज़ देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये हो गया। अब ये खाली खाली दिख रहा है, यहाँ पे काम करते हैं, बूटस्ट्रैप का कोई आइकन लगा देते हैं। तो इधर आइकन्स पे आ जाएंगे, यहाँ पे हम सर्च करते हैं कुछ डेंजर टाइप समथिंग, इधर नहीं है, इन्फो, इन्फो पे भी नहीं है, यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क जैसा कुछ हमें चाहिए।
ट्रायंगल, तो इसमें से जो है ये फिल वाला ट्रायंगल उठा लेते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं, इधर आ जाते हैं, इसमें पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे सेव किया, रिफ़्रेश किया, तो इस तरीके से हमें एक आइकन भी देखने को मिल रहा है। तो अगर अब जब भी ये शट डाउन रहेगा तो हमें ये नोटिफिकेशन देखने को मिलेगी, लेकिन नोटिफिकेशन से कुछ नहीं होगा, हमें यहाँ पे ये बुक नाउ बटन भी हटाना है। तो उसके लिए हम करेंगे क्या कि पहले तो एक काम करते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं, देन यहाँ पे आ जाते हैं इंडेक्स पेज पे। पहले तो इंडेक्स पेज में आर रूम्स में हमने डेटा फेच कराया है, यहाँ पे एको करा रहे हैं काफ़ी सारी चीज़ें। देखिए ये जो एंकर टैग है जिसमें बुक नाउ लिखा हुआ है, इसी को हमें एक कंडीशन में डालना होगा। तो यहाँ पे हम एक काम कर सकते हैं कि एक वेरिएबल ले लेते हैं dollar book underscore B T N equals to, इसकी वैल्यू ब्लैंक रहेगी। हमने कहा इफ़ ये जो सेटिंग्स आर है, ठीक है, ये तो हर पेज में एक्सेसिबल होगा क्योंकि यहाँ पे हमने देखिए हेडर में दिया उसको, सॉरी हेडर में नहीं लिंक्स टैग में दिया है, तो लिंक टैग तो हर जगह पे यूज़ कर रहे हैं ना हम, ठीक है, तो ये हर जगह पे एक्सेसिबल है ये variable settings are shutdown index. तो अगर ये ट्रू होता है तो अब हम क्या करेंगे, डॉलर यहाँ पे बुक बी टी एन, अब इसके डबल कोट्स के अंदर हम इसे रख देंगे, इसको कट किया, यहाँ पे पेस्ट किया, देन सेमीकोलन, और ये जो डबल कोट्स लगे हुए हैं जिनकी वजह से इतनी दिक्कतें हो रही हैं, इसको सिंगल कोट्स कर देते हैं। इतना कर दिया। देखिए बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू ब्लैंक रहेगी, अगर शटडाउन है तो क्या होगा, यहाँ पे नॉट लगा देते हैं। हमने कहा कि अगर शटडाउन नहीं है, ठीक है, तो ये वैल्यू हो जाएगी, वरना इस तरीके से ब्लैंक रहेगी, ठीक। तो नॉट सिंबल का, तो नॉट सिंबल की हेल्प से क्या होगा कि अगर शटडाउन नहीं है साइट, ठीक है, तो क्या होगा, हमें यहाँ पे बटन देखने को मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। तो अब इधर आकर रिफ़्रेश करते हैं तो देखिए हमारा बुक नाउ का बटन गायब हो गया। अब इससे सिर्फ काम नहीं बनेगा, इधर भी हमें यही चीज़ करनी है। इधर आ जाते हैं, ये जो लॉजिक है इसको कॉपी कर लेते हैं, इधर रूम्स वाले पेज पे आ जाएंगे हम, यहाँ पे एकदम नीचे यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं इसको फ़िलहाल। और ये जो एंकर टैग है इसको हम हटा देंगे यहाँ पे। बस एक चीज़ चेक कर लेते हैं, यहाँ पे जो एंकर टैग है इसकी वैल्यू सेम है कि नहीं, तो थोड़ी सी डिफरेंट हो सकती है, इसलिए इसको कट करके यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। बाकी सेम काम करेंगे हम, सिंगल कोट्स में कन्वर्ट कर लेते हैं इनको, देन इसे भी चेंज कर देते हैं। एंड अब यहाँ पे dollar book underscore B T N refresh किया तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक। और अगर यहाँ पे नॉट का सिंबल हटा देते हैं हम तो नॉर्मल जैसे दिखता था वैसे ही दिख रहा है। तो फ़िलहाल अभी हमने शटडाउन मोड एक्टिवेट किया है तो इस वजह से ये गायब हो जाना चाहिए, ठीक। देन इसके बाद मोर डिटेल्स में आएंगे तो यहाँ पे भी बुक बटन दिया हुआ है, हमें यहाँ पे भी हटाना होगा इसे। तो सेम काम करेंगे, इसको कॉपी कर लेते हैं फिर से, इधर आ जाते हैं रूम डिटेल्स में। रूम डिटेल्स में जहाँ पे कार्ड बॉडी, कार्ड बॉडी के अंदर शायद मिल जाए।
फीचर्स एरिया ये रहा, ठीक है। ये आप इतना डेटा एको करा रहे हो तो एक काम कर लेते हैं ना, इसको कुछ ऐसे कर देते हैं। हमने कहा अगर शटडाउन नहीं है तो ये लाइन एको करा दो। रिफ़्रेश किया तो देखिए अभी शटडाउन मोड एक्टिव है, इस वजह से ये गायब हो गया। अगर इनएक्टिव होता, यानी कि इसको इनएक्टिव कर दिया, रिफ़्रेश किया, देखिए ये बटन दिख रहा है हमें। तो यहाँ तक का काम हो गया हमारा। फिर से एक्टिवेट कर लेते हैं। तो इस तरीके से फ़ायदा क्या होगा कि हमें एक तो बैनर देखने को मिल जाएगा, प्लस बुक नाउ का जो बटन है वो गायब हो जाएगा। तो जब भी कोई यूज़र आएगा उसको यहाँ से ही समझ में आ जाएगा कि जो बुकिंग है वो अभी टेम्परेरीली क्लोज चल रही है, ठीक है, आप बुकिंग नहीं कर सकते। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा ये है कि अगर हम यूज़र एंड को छोड़ दें, बैक एंड पे आ जाते हैं। हमने जो रजिस्ट्रेशन कराया है उसमें यूज़र का जो भी डेटा है इधर बैक एंड पे हमें दिखाना है। तो उसके लिए इधर वापस आएंगे हम, इन सारे पेजेस को क्लोज़ कर देते हैं, इसे कोलैप्स कर देते हैं, एडमिन में आ जाते हैं। एडमिन में हम करेंगे क्या कि रूम्स वाला जो पेज है उसकी कॉपी बना लेंगे। यहाँ पे लिख देंगे यूज़र्स, इसके अंदर इसे रूम्स की जगह लिख देते हैं यूज़र्स, देन यहाँ पे भी लिख देते हैं यूज़र्स। और इसके बाद आ जाएंगे हम हेडर में। हेडर के अंदर कुछ चीज़ें थोड़ा सा ऊपर नीचे कर लेते हैं। पहले तो इसे कॉपी कर लें, पेस्ट किया, रूम की जगह लिख देते हैं यूज़र्स। अब एक काम कर लेते हैं, यूज़र queries को ऊपर कर देते हैं। यहाँ पे फीचर्स, फैसिलिटीज़, कैरोसेल, सेटिंग्स, इन चीज़ों को नीचे रखते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इतना, क्योंकि यूज़र queries ऐसी चीज़ें हैं और यूज़र ऐसा है कि उसमें हो सकता है बीच बीच में चेंजेस मांगे, ठीक है, मतलब एडमिन को मैनेज करना पड़े, तो इसलिए इसको ऊपर कर दे रहे हैं हम, बाकी इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये यूज़र्स है, ये यूज़र queries है, तो इधर यूज़र queries है, इधर रहे यूज़र्स, ठीक है। तो अभी यूज़र्स पे हमें क्या मिल रहा है, सिंपल रूम, रूम्स का जो भी डेटा है वो देखने को मिल रहा, ठीक। तो इसको सही कर लेते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं यूज़र्स। अब इधर क्लिक करेंगे तो इधर यूज़र्स वाले पेज पे हम आ गए, ठीक। देन इसके बाद इसको क्लोज़ कर देते हैं, यहाँ पे हैं ही हम। बटन को कमेंट चाहो तो आप कर दो। यहाँ पे टेबल में हमें कुछ चेंजेस करने हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे ये एल जी जो लगा हुआ है इसे हटा देते हैं। हम चाहते हैं टेबल रिस्पॉन्सिव रहे हर एक साइज़ के लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो भी टेबल आने वाली है वो बहुत बड़ी होगी। तो यहाँ पे कॉलम्स पहले डिसाइड कर लेते हैं, स्टाइलिंग को भी हम हटा देते हैं। देन इसके बाद यहाँ पे नेम, नेम के बाद क्या होगा, ईमेल होगा, ईमेल के बाद फ़ोन नंबर होगा, यूज़र का फ़ोन नंबर जो भी होगा वो यहाँ दिखा देंगे हम। देन इसके बाद लोकेशन, लोकेशन में हम दिखा देंगे एड्रेस और pin code. Then date of birth, तो डी ओ बी डाल देते हैं सिर्फ। फिर वेरीफाइड, यानी कि यूज़र वेरीफाइड है या नहीं है। इसके बाद वेरीफाइड के बाद बचेगा स्टेटस, यानी कि वो एक्टिव है या नहीं है, मतलब हम चाहे तो उसको इनएक्टिव कर सकते हैं यहाँ से अब, ठीक। एंड हाँ, एक चीज़ लास्ट और डेट, कि किस डेट को उसने रजिस्ट्रेशन किया था, कब उसका अकाउंट एक्टिव या आप कह सकते हो क्रिएट किया गया है।
तो इधर आके रिफ़्रेश करेंगे तो इतने कॉलम्स आ गए, नाम, email, phone number, location, D O B, verified status, date and action. Action में सिर्फ एक डिलीट बटन रहेगा, ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। एंड इस बार हम चाहते हैं कि स्टाइल एट्रीब्यूट में हम इसकी मिनिमम विड्थ यानी कि कम से कम इतनी विड्थ होनी चाहिए, थर्टीन हंड्रेड पिक्सल अप्रॉक्स इतना, ठीक है। अब आप किस हिसाब से थर्टीन हंड्रेड पिक्सल को ही चुनोगे? देखिए अगर हम इस पर राइट क्लिक करके इसको इंस्पेक्ट करें और इसको बंद कर देते हैं रिस्पॉन्सिवनेस, और इस टेबल को अगर हम होवर करेंगे और एकदम नीचे आ जाएं तो ये टेबल की जो साइज़ है, एक्चुअल साइज़ है, ठीक है, वो इतनी है। और अगर आप इस पूरे डिव को चाहो तो आप इसको इस तरीके से देखो, ठीक है, तो ये कम से कम ट्वेल्व हंड्रेड पिक्सल की तो है। हम चाहते हैं कि मिनिमम विड्थ थर्टीन हंड्रेड पिक्सल रहे टेबल की, ठीक है। ये भले थोड़ा सा ओवरफ्लो करे तो भी चलेगा हमें। तो इधर रिफ़्रेश किया तो देखिए हमारे पास स्क्रोलर आ गया। अब इसका फ़ायदा क्या है पता है, हमने इसको जानबूझ के बढ़ाया है। इससे फ़ायदा ये होगा कि ये टेबल भले कितनी भी लंबी हो जाए, ये हम स्क्रॉल करके इसका जो डेटा है यहाँ पे जो भी चीज़ें लिखी हुई है वो कंजेस्टेड नहीं होगी, ठीक है। अभी ईमेल आएगा, किसी का नाम मान लीजिए किसी की ईमेल में दस से बारह कैरेक्टर है, नाम में दस से बारह कैरेक्टर है, फ़ोन नंबर दस कैरेक्टर का रहता है, लोकेशन उसने बड़ा दे दिया, तो किस तरीके से आप मैनेज करोगे, डेटा कंजेस्टेड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वेरीफाइड के लिए बटन रहेगा, स्टेटस रहेगा, डिलीट बटन रहेगा, तो काफ़ी सारी चीज़ें रहेंगी, तो उसको मैनेज करने का भी हमें देखना होगा ना। तो इसलिए हमने टेबल को पहले से ही बड़ा कर दिया है यहाँ पे विद। देन इसके बाद इसको हटा देते हैं, यहाँ पे रूम डेटा की जगह लिख देते हैं टेबल डेटा या यूज़र्स डेटा लिख देते हैं। अब ये जितने भी मॉडल हैं इनको कोलैप्स करके हटा दो, क्योंकि यहाँ पे हमें कोई भी चीज़ ऐड नहीं करनी। देन यहाँ पे लिख देते हैं यूज़र्स डॉट जे एस, ठीक है। अभी हम इसको बनाएंगे, बाकी तो सारी चीज़ें सही है, मुझे नहीं लगता कोई चीज़ चेंज करने की ज़रूरत है। अब इधर आ जाते हैं ज़रा स्क्रिप्ट्स में, यहाँ पे रूम्स रूम्स डॉट जे एस को कॉपी करके पेस्ट करेंगे, इसको लिख देते हैं यूज़र्स डॉट जे एस। इसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हमें चेंज करनी है, काफ़ी सारी चीज़ों को डिलीट करना है। जैसे ऐड रूम का कोई भी काम हमें नहीं है, यहाँ पे गेट ऑल रूम का काम रहेगा, एडिट डिटेल्स का कोई काम नहीं है, यहाँ पे इसे डिलीट कर देते हैं, इसे, इसे और टॉगल स्टेटस हमें चाहिए होगा क्योंकि हमें जो स्टेटस है यूज़र का वो भी टॉगल करना होगा, ठीक। यहाँ पे इमेज का कोई काम नहीं है, रूम इमेजेस का कोई काम नहीं है, रिमूव इमेज का भी काम नहीं है। रिमूव रूम, रिमूव रूम के बिहाफ पर हम आप कह सकते हो कि यूज़र को रिमूव कर पाओगे आप, ठीक। तो सिर्फ इतने फंक्शंस की ज़रूरत हमें पड़ेगी और इसको हम फ़िलहाल के लिए कमेंट कर देते हैं। देन इसके बाद यहाँ पे जो गेट रूम्स लिखा हुआ है, गेट ऑल रूम्स, समझिएगा पहले इसको क्लियरली समझा देते हैं। पहले आउटपुट एक बार रिफ़्रेश किया, अभी के लिए ये ब्लैंक टेबल है, यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा। हमें पता है कि हमें एजैक्स रिक्वेस्ट मारनी है जिससे हम यूज़र का डेटा फेच कर सकें, ठीक। तो यहाँ पे यूज़र्स डॉट जे एस फाइल है जिसके अंदर हम एजैक्स का कोड लिखेंगे और वो एजैक्स का कोड क्या करेगा, वो रिक्वेस्ट मारेगा और जो भी डेटा आएगा वो यहाँ पे एको करा देगा, या आप कह सकते हो ला के फीड कर देगा। अब इसके अंदर इसका जो नाम है गेट ऑल रूम्स, यहाँ पे लिख देते हैं गेट अंडरस्कोर यूज़र्स।
हमें यूज़र्स चाहिए। और ये फंक्शन, और ये फंक्शन कब कॉल होना चाहिए, जब हमारी विंडो लोड हो जाए, ठीक। तो इसलिए यहाँ पर हमने इसको लिख दिया। इसके बाद ये क्वेरी करेगा या फायर होगी क्वेरी, ठीक है। ये किस जगह पे यूआरएल पे हिट करेगा, ये होगा ajax slash users dot P H P पे, ठीक है, जिसको भी हम बनाएंगे। यहाँ पे यूज़र्स डैश डेटा, और ये जो इंडेक्स जाएगा वो जाएगा गेट अंडरस्कोर यूज़र्स। इतनी चीज़ें एकदम क्लियर होनी चाहिए हमारे हिसाब से आपको। हम इधर आ जाते हैं एजैक्स में, रूम्स वाले जो फाइल है हमारी उसको कॉपी पेस्ट करते हैं फिर से। यहाँ पे यूज़र्स डॉट PHP लिख देंगे। देन ऐड रूम को कोलैप्स कर लिया, गेट ऑल रूम्स को, इसको, इसको, इसको और इसको। ज़्यादातर चीज़ों को आपको कोलैप्स करना है और ज़्यादातर चीज़ों को हटा भी देना है। तो thumbnail image, remove image, get room images, add image, ये सारे को हटा दिया। सिर्फ टॉगल रहेगा, रिमूव रूम रहेगा और यहाँ पे गेट ऑल रूम्स रहेगा। तीन फंक्शंस रहने वाले हैं जिनमें से लास्ट के दो को हम कमेंट कर देंगे। अब यहाँ पे इफ़ इस सेट की वैल्यू को हमें पहले तो चेंज करना होगा। ये रिक्वेस्ट यहाँ से जाएगी, ये इंडेक्स लेकर गेट यूज़र्स, यहाँ पे गेट यूज़र्स, ठीक। अब हमें डेटा कहाँ से या किस टेबल का गेट करना है, तो हमने कहा हमें यूज़र्स यूज़र अंडरस्कोर क्रेड नाम की टेबल का डेटा गेट करना है। यहाँ पे सेलेक्ट ऑल फंक्शन यूज़ करेंगे हम। देन इसके बाद हम ज़रा इधर आ जाते हैं, लाइन एक्स्ट्रा छोड़ देते हैं जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो। यहाँ पे है यूज़र क्रेड, ठीक, ये टेबल है हमारी। इधर आ जाते हैं, हमें आई चाहिए होगा, देन हमें चाहिए पाथ, ठीक है, हमें यूज़र्स की इमेज भी दिखानी होगी ना, तो डॉलर पाथ इक्वल्स टू यहाँ पे यूज़र्स I M G path, ठीक है, यूज़र की जो इमेज है वो कहाँ स्टोर है, इस पर अगर हम होवर करेंगे तो देखिए दिखा रहा है ये site U R L slash images slash users, ठीक है, इसको हमने लास्ट टाइम लास्ट वाली वीडियो में सेट किया था। इतना हो गया। पाथ के बाद इस बार यहाँ पे ये डेटा है हमारा, ये रो है dollar row MySQL fetch dollar res, यहाँ पे डेटा फेच किया जाएगा। अब बात आती है जो स्टेटस स्टेटस है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, अभी हम इसको हटा देंगे पूरा पूरा। इस पूरे को यहाँ से सेलेक्ट करके चाहो तो डिलीट कर दो। तो सबसे पहले हमें टेबल रो भेजनी है, हमने कहा एक रो लेकर जाना, उस रो में रहेगा क्या, यहाँ पर हम टी डी टैग लेंगे। सबसे पहले तो डॉलर आई रहेगा, यानी कि ये हैश, देन इसके बाद नेम, फिर ईमेल, फिर फ़ोन नंबर। इसी तरीके से कॉपी पेस्ट, यहाँ पे रो, रो के अंदर नेम, देन रो के अंदर यहाँ पे ईमेल, यहाँ पे फ़ोन नंबर, इसके बाद यहाँ पे एड्रेस। अगर आपको कॉलम्स याद हैं कि किस किस कॉलम को किसके बाद लिखा है आपने, तो यहाँ पे इकट्ठा आप लिख सकते हो। इतना किया, इधर आते हैं, देख लेते हैं phone number, location, date of birth, verified, date of birth. इसके बाद यहाँ पे लिख देते हैं D O B. I think date of birth के लिए हमने डी ओ बी लिखा है। सेव करते हैं, इधर आके पहले कॉलम मैच कर लेते हैं, address, phone number, pin code, D O B. ठीक, प्रोफाइल भी हमें दिखानी है, तो यहाँ पे करेंगे क्या कि नेम के साथ ही हम यहाँ पे इमेज दिखा देंगे।
तो यहाँ पे एक काम करते हैं, पहले तो एक आई एम जी टैग ले लेते हैं। यहाँ पे एस आर सी दिस के अंदर डॉलर पाथ, पाथ के अंदर हमें पता है कि डॉलर रो के अंदर प्रोफाइल नाम का एक इंडेक्स है जिसमें इमेज का नाम है, तो जो भी रो सेलेक्ट होगी उसकी इमेज भी सेलेक्ट हो जाएगी। तो इधर आ जाते हैं, इसमें एक काम करते हैं, एक विड्थ दे देते हैं प्रॉपर, जिससे ज़्यादा ओवरफ्लो ना कर जाए image, 55 pixel approx. Then इसके बाद एक बी आर टैग जिससे इमेज के नीचे आ जाए नाम। देन इतना हो गया। यहाँ पे डेटा को हम एको करा रहे हैं, चेक करते हैं इसका आउटपुट क्या ही होगा। रिफ्रेश किया तो देखिए दो यूज़र्स आ गए हैं, नाम, यहाँ पे ईमेल, पिक्चर, के बाद email, phone number, location, date of birth, फिर वेरीफाइड स्टेटस और डेट। अभी ये चीज़ें नहीं लिखी हमने, ठीक है। तो एक काम करते हैं, वेरीफाइड के लिए तो फ़िलहाल वेरीफाइड के लिए टी डी टैग, यहाँ पे टी डी को क्लोज़ किया, तो हम एक वेरिएबल ले लेंगे डॉलर वेरीफाइड, इसकी वैल्यू हम ब्लैंक कर देंगे फ़िलहाल के लिए, या ब्लैंक ही क्यों करते हैं, यहाँ पे एक बैच उठा लेते हैं। अगर इधर डॉक्स में हम आ जाएँ, ये 5.2 है, ये 5.2 यूज़ हो रहा है बूटस्ट्रैप का, तो इसकी डॉक्यूमेंटेशन थोड़ी सी अलग है। हम 5.0 वाले पे आते हैं जो अभी हम यूज़ कर रहे हैं। तो इधर आ जाते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे बैज, एक बैज उठा लेते हैं यहाँ से, चाहे वार्निंग का चाहे सक्सेस का। चलो एक काम करते हैं, वार्निंग ही उठा लेते हैं। इधर आकर इसको पेस्ट कर दिया, तो बैज रहेगा ये, इसका टेक्स्ट डार्क, ये सारी चीज़ें एज इट इज़ रहने देते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट डार्क को हटा देते हैं। वार्निंग की जगह यहाँ पे काम करते हैं, एक आइकन डाल देते हैं, मतलब यूज़र टिक एंड क्रॉस के बिहाफ पर हम दिखा देंगे कि हाँ यूज़र एक्टिव है या नहीं है, या सॉरी वेरीफाइड है या नहीं है। तो यहाँ पे लिख देते हैं। यहाँ पे अगर हम एक्स सर्च करेंगे तो शायद हमें मिल जाए। यहाँ पे चेक का तो दिया हुआ है, चेक हम्म, नहीं दिया है। यहाँ पे टेक्स्ट सर्च किया तो भी नहीं मिल रहा है। काम करते हैं, यहाँ पे क्रॉस डाल देते हैं, फिर भी नहीं आ रहा। चेक, चेक का अगर हम करेंगे तो ये रहा एक चेक एल जी, ये हो गया है। बाकी क्रॉस का नहीं आ रहा है, लेकिन क्रॉस का हमें एक याद तो था, कैंसिल, ये रहा। हम्म, तो अगर मान लेते हैं कि आप वेरीफाइड नहीं हो, बाय डिफ़ॉल्ट ये जो वेरिएबल है इसके अंदर ये रहेगा, ये क्रॉस, ये क्रॉस बताएगा कि आप वेरीफाइड हो ही नहीं। एक काम करते हैं, इसको प्रिंट भी कर देते हैं यहीं पे, डॉलर वेरीफाइड। रिफ्रेश किया, देखिए आप वेरीफाइड नहीं हो, ये दिखा रहा है। देन इसके बाद हम एक कंडीशन डाल देते हैं। हमने कहा इफ़ डॉलर रो के अंदर वेरीफाइड नाम का एक इंडेक्स होगा, इज़ अंडरस्कोर वेरीफाइड, अगर ये ट्रू हुआ यानी कि इसकी वैल्यू वन हुई, ठीक है, तो क्या होगा, हम इसकी वैल्यू ही पूरी चेंज कर देते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे एक्स की जगह पे ये वाला ये जो इतना कोड है B I B I check L G, इसको इधर पेस्ट कर देते हैं। वार्निंग को कर देते हैं यहाँ पे सक्सेस। इधर आकर रिफ़्रेश करते हैं, देखिए ये दोनों यूज़र्स वेरीफाइड दिखा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर ये A B C at the rate A B C dot com को ले लें हम, ये भी वेरीफाइड दिखा रहा है क्योंकि इसकी वैल्यू वन है। और मान लीजिए इसकी वैल्यू हम ज़ीरो कर दें यहाँ पे। आप हो सकता है कि ये सोच रहे हो कि ये A B C at the rate A B C dot com verified कैसे दिखा रहा है, ठीक है। तो इसको हम बाद में टेस्ट कर रहे थे असल में, तो हमने बस इसको नॉर्मली यहाँ पे वेरीफाइड अनवेरीफाइड करके बस चेक कर रहे थे कि ये सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, ठीक है। तो ईमेल टेस्टिंग के टाइम पे हमने इसकी वैल्यूज़ को थोड़ा सा चेंज कर दिया था। बाकी यहाँ पे देखिए इस तरीके से नॉट वेरीफाइड दिखाएगा। अब यहाँ पे इसके बाद स्टेटस, स्टेटस आता है तो स्टेटस के केस में भी हम यही करेंगे। हमने कहा डॉलर स्टेटस इक्वल्स टू, अब एक बटन दे देंगे यहाँ पे, जिस बटन के बिहाफ पे आप स्टेटस को चेंज कर पाओ। तो अगर हम इधर आ जाएं रूम्स वाले में, यहाँ पे गेट ऑल रूम्स, यहाँ पे ये है ना टॉगल बटन के लिए स्टेटस, इस पूरे को कॉपी कर लेते हैं, देन इधर आ जाते हैं, इसके अंदर पेस्ट कर देते हैं, ठीक। ये टॉगल स्टेटस को इग्नोर कर देना। रो आईडी ये तो रहेगा ही। हमने कहा बाय डिफ़ॉल्ट स्टेटस अगर एक्टिव ही रहना है, क्योंकि जब भी यूज़र अकाउंट क्रिएट करेगा तो वो एक्टिव ही रहेगा, ठीक है। तो स्टेटस उसका एक्टिव रहेगा, हम यहाँ पे एक्टिव दिखा रहे हैं, ठीक। इस पर क्लिक करने पे क्या होगा, वो इनएक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं इफ़ डॉलर रो के अंदर जो स्टेटस है वो इक्वल्स टू ज़ीरो, या तो आप ऐसे लिख दो या तो नॉट यहाँ पे लगा दो, यहाँ पे नॉट वन, ठीक है। तो अगर ये ट्रू नहीं होता है यानी कि ज़ीरो होता है, तब इसको कॉपी करके इधर पेस्ट कर दो। एंड यहाँ पे कुछ चीज़ें हमें चेंज करनी पड़ेगी। बी टी एन डार्क को कर देते हैं हम यहाँ पे वार्निंग या डेंजर कर देते हैं, डेंजर। यहाँ पे एक्टिव की जगह लिख देते हैं हम इनएक्टिव, या आप चाहो तो बैन लिख सकते हो, बैन अनबैन। इसकी लाइन को चेंज कर देते हैं जिससे ये थोड़ा सा समझ में आए सही से। इतना हो गया। यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट करके यहाँ पे लिख देते हैं स्टेटस। रिफ्रेश किया तो देखिए स्टेटस एक्टिव इनएक्टिव। अब ये इनएक्टिव किस भी आप पे दिखा रहा है, यहाँ पर हो सकता है इसकी वैल्यू देखिए यहाँ पे स्टेटस ज़ीरो दिखा रहा, ठीक। तो अगर स्टेटस इसका वन कर देंगे हम तो ये इस तरीके से हो जाएगा। तो अभी तो ये बटन है जो कि काम नहीं करने वाला, ठीक है। तो इसको फ़िलहाल के लिए इग्नोर कर दो आप। यहाँ पे ये जो वैल्यूज़ जा रही हैं वो किस भी आप पे जा रही है आपको समझना पड़ेगा कि बाय डिफ़ॉल्ट यूज़र एक्टिव है और इस बटन पे क्लिक करने पे हम चाहते हैं वो ज़ीरो हो जाए उसकी वैल्यू, यानी कि वो इनएक्टिव हो जाना चाहिए। यहाँ पे इसको हम वन कर देंगे। यूज़र पहले से ही इनएक्टिव है, अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो उसका जो स्टेटस है वो वन हो जाएगा, यानी कि वो एक्टिव हो जाएगा। इतना चीज़ें क्लियर हो गई।
देन बात आती है डिलीट की, कि किस तरह के यूज़र को आप डिलीट कर सकते हो। तो देखिए नॉर्मली, नॉर्मली हमने जैसा कि बात की थी पहले भी कि अगर यूज़र वेरीफाइड नहीं है, जैसे इस तरह का अकाउंट वेरीफाइड नहीं है, ठीक है, और गलती से उसने ये ईमेल डाल दिया था, ठीक, तो ईमेल वेरीफाई तो हो नहीं पाया, उसका अकाउंट क्रिएट हो गया है, अब वो कुछ भी करके वेरीफाई नहीं कर सकता अपना ईमेल। तो ऐसी सिचुएशन में अगर किसी ने कॉल करके एडमिन से ये बोला कि सर हम अपना अकाउंट में गलती से गलत ईमेल डाल दिए हैं, इससे ये दिक्कत हो रही है, तो उस तरह के अकाउंट को क्या करेगा, वो डिलीट कर देगा पहले तो। तो यहाँ पे एक्टिव इनएक्टिव तो हर तरह के अकाउंट को आप कर सकते हो, लेकिन अगर कोई ईमेल ऐसा है या अगर कोई भी यूज़र ऐसा है जो अनवेरीफाइड है, ठीक, तो उसको आप डिलीट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम डेट दिखाएंगे, डेट के बाद ये डिलीट बटन दिखा देंगे कि आप अनवेरीफाइड यूज़र्स को डिलीट कर सकते हो आराम से। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं, डेट के लिए एक चीज़ कर लेते हैं पहले तो, डॉलर डेट इक्वल्स टू यहाँ पे डेट फंक्शन लगा देंगे हम। डेट फंक्शन के अंदर हमें फॉर्मेट देना होता है, हम डेट यहाँ पे दिखाना चाहते हैं date dash M dash capital Y. Then हमें पास करना होता है टाइम स्टैम्प। टाइम स्टैम्प हमारे पास है डॉलर रो के अंदर, यहाँ पे डेट, डेट एंड टाइम है शायद, डेट एंड टाइम चेक कर लेते हैं, हाँ डेट एंड टाइम। तो इसको अगर हमने डायरेक्टली अभी पास कर दिया है ना, तो इससे यहाँ पे डेट नहीं दिखने लगेगी। पहले आप यहाँ पे इसको एको करा दो, यहाँ पे सेमीकोलन लगा के इधर कॉपी पेस्ट करके इधर डेट अगर लिख दोगे तो ये एरर ही देगा, ठीक है। अब ये एरर क्या है आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी। द डेट या time stamp must be of type int string given, date आपकी इंट टाइप की होनी चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली हमें करना क्या होगा, इसे रैप करना होगा ब्रैकेट में एक फंक्शन के through, S T R to time, यानी कि स्ट्रिंग को आप टाइम में ज़रा कन्वर्ट करो पहले तो, ठीक। इतना करने के बाद आप डेट को यूज़ कर पाओगे अपने फंक्शन के अंदर। तो इधर सेव किया, इधर आके रिफ़्रेश किया, तो अब देखिए डेट हमारी date month and year format में दिख रही है, ठीक। तो इस तरीके से डेट को कन्वर्ट किया जाता है कि आपने अगर डेटाबेस में डेट स्टोर कराई है तो इस तरीके से आप शो करना चाहो तो कर सकते हो। आप यहाँ पे टाइम देना चाहो तो टाइम भी दिखा सकते हो, ठीक है, hour colon minute colon second इस तरीके से करके, ठीक है। तो फिलहाल हमें नहीं दिखाना, ठीक। देन इसके बाद आता है डिलीट बटन। तो डिलीट बटन सिर्फ उनको दिखेगा जो भी यूज़र अनवेरीफाइड है। तो यहाँ पे एक बटन ले लेते हैं, dollar del B T N equals to double quotes के अंदर यहाँ पे रूम्स में आ जाते हैं, डिलीट बटन कहीं पे तो होगा, अ, ये नहीं, ये नहीं, ये रहा। ये कोड इतना कॉपी करेंगे, इधर लाकर इसमें पेस्ट कर देंगे। देन इसके बाद रिमूव रूम को ऐसे ही लिखा रहने देते हैं, या चाहो तो आप यहाँ पे लिख दो रिमूव यूज़र, और इस फंक्शन के अंदर हम पास करेंगे यहाँ पे डॉलर आईडी।
बाकी सारी चीज़ें एज इट इज़ रहने देते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट इस बटन की वैल्यू या डेल बी टी एन इस वेरिएबल की वैल्यू ये रहेगी। अगर यूज़र वेरीफाइड है, ठीक है, तो आप उसको डिलीट नहीं कर सकते, आप उसको बैन कर दो, ठीक है। अगर आपको करना ही है तो आप उसको बैन कर दो, अगर आपने डिलीट किया तो वो हो सकता है फिर से अकाउंट क्रिएट कर लें, ठीक है। तो आप अनवेरीफाइड यूज़र को डिलीट करना चाहो तो कर सकते हो, और अगर वो वेरीफाइड हुआ तो ये जो बटन है इसकी वैल्यू क्या कर दो आप, ब्लैंक कर दो। तो यहाँ पे क्या करते हैं, डेट के बाद कॉपी पेस्ट करके del underscore B T N लिख देते हैं। रिफ़्रेश किया तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो देखिए ये यूज़र वेरीफाइड नहीं है तो इसको आप डिलीट कर सकते हो, यहाँ पे बटन है। अब इसके बाद नेक्स्ट काम हमारा है कि स्टेटस को टॉगल करना, कि अगर हम किसी को बैन करना चाहें तो कर सकें। तो उसके लिए हम इधर आ जाएंगे यूज़र्स पे, यूज़र से पहले इधर आ जाते हैं, ये है ना ये बटन ऑन क्लिक करने पर हमें एक टॉगल स्टेटस नाम का फंक्शन कॉल होगा, उसमें आईडी जाएगी यूज़र की और ये ज़ीरो वैल्यू जाएगी, यानी कि उसको इनएक्टिव कर दो। तो इधर इस फंक्शन को हम अनकॉमेंट करेंगे। हमने कहा ये रिक्वेस्ट जानी चाहिए यूज़र्स वाले पेज पे, देन सारी चीज़ें एज इट इज़ रहेंगी। स्टेटस टॉगल ठीक है, सर्वर डाउन वरना गेट ऑल रूम्स की जगह पे यहाँ पे होगा गेट अंडरस्कोर यूज़र्स, ठीक। जैसे ही टॉगल हो जाए तो यहाँ पे यूज़र्स को एक्टिव कर देना, सॉरी यूज़र्स को रीलोड कर देना। बाकी यहाँ पे वैल्यू, टॉगल स्टेटस, ये सारी चीज़ें एज इट इज़ रहने दो। इसको कोलैप्स कर लो, इधर आ जाते हैं, इधर नीचे आएंगे तो ये टॉगल स्टेटस के लिए है ना, रिक्वेस्ट यहीं पे आएगी। हमने कहा अपडेट कर दो यूज़र अंडरस्कोर क्रेड नाम की टेबल में set status is equals to question mark where I D is equals to this, ठीक। बाकी फिल्टर तो करना ही है डेटा को हमें, यहाँ पे वैल्यू, टॉगल स्टेटस, अपडेट, ये सारी चीज़ें, ठीक, ये सब सही है अब एकदम। इसको कोलैप्स किया, इधर आके रिफ़्रेश करते हैं, चेक करते हैं काम बनेगा कि नहीं। एक्टिव, ओके, तो अब देखते हैं, चेक करते हैं। हाँ, तो स्टेटस ज़ीरो हो गया, तो इसका मतलब है सारी चीज़ें सही से काम कर रही है। इनएक्टिव, एक्टिव, इनएक्टिव, ठीक। अब इसके बाद क्या करना है, यूज़र को रिमूव करने की फंक्शनैलिटी डालनी है। तो अगर हम ऊपर आ जाएंगे, हम इधर देखते हैं ध्यान से, तो ये बटन है ना यूज़र रिमूव नाम का, ठीक है, सॉरी रिमूव यूज़र नाम का फंक्शन कॉल हो रहा है। तो इसको भी पहले कर लेते हैं रिमूव यूज़र और इसको अनकॉमेंट कर देते हैं। हमने कहा जैसे ये फंक्शन कॉल हो तो पहले तो पूछना do you want to remove, यहाँ पे रिमूव दिस यूज़र लिख देंगे, आप सच में इस यूज़र को रिमूव करना चाहते हो। बाकी रूम आईडी की जगह हो जाएगा यूज़र अंडरस्कोर आईडी, यहाँ पे रूम आईडी की जगह लिख देते हैं यूज़र आईडी, ये यूज़र आईडी रिमूव, यहाँ पे लिख देंगे यूज़र, इसे भी लिख देते हैं यूज़र्स, ठीक है। यहाँ पे यूज़र रिमूव्ड, यूज़र रिमूवल फेल, एंड यहाँ पे गेट यूज़र्स नाम का फंक्शन कॉल होगा। ये सारा डेटा एकदम सही कर दिया हमने, कोलैप्स किया इसको। हमने कहा जैसे ये फंक्शन कॉल होगा इधर रिक्वेस्ट आएगी, सॉरी इधर नहीं आएगी, कहाँ गया, नीचे इधर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर रिक्वेस्ट आएगी। इसको अनकमेंट किया हमने, रिमूव रूम की जगह पे क्या कर देंगे हम इसको, इंडेक्स क्या क्या आ रहा है यहाँ पे, रिमूव यूज़र, तो इसको कॉपी कर लेते हैं, इधर पेस्ट कर देते हैं। डेटा फिल्टर होगा, देन यहाँ पे अब देखिए यूज़र को रिमूव करना है, तो फ़िलहाल के लिए जो सिनेरियो है वो हमारा कुछ ऐसा होगा कि इसको रखते हैं सिर्फ रेस फाइव को, यहाँ पे लिख देते हैं रेस। हमने कहा डिलीट फंक्शन को कॉल करना, और डिलीट फंक्शन से क्या होगा, हमने कहा डिलीट करना है। एक सेकेंड, यहाँ पे क्वेरी लिख देते हैं पूरी, डिलीट फ्रॉम, यहाँ पे यूज़र क्रेड लिख देते हैं, user underscore cred, set set नहीं करना हमें, यहाँ पे सिर्फ वेयर यूज़ करना है हमें, where I D is equals to question mark, जो भी आई डी आप पास करोगे वो, एंड हम यहाँ पे एक कॉलम दे देते हैं कि is verified equals to question mark. हमने कहा अगर यूज़र की आईडी जो भी आप पास कर रहे हो वो अगर वो वेरीफाइड नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पे यूज़र आईडी होगा, रूम आईडी की जगह यूज़र आईडी, ठीक। अगर यूज़र आईडी आप जो पास कर रहे हो वो और जो कॉलम है वो इज़ वेरीफाइड की वैल्यू ज़ीरो है, तब आप क्या करना उसे डिलीट कर देना। एंड यहाँ पर हम लिखेंगे यहाँ अगर रिज़ल्ट हमारा मतलब यानी कि एक रो डिलीट हुई है, एक यूज़र डिलीट हुआ है, तो यहाँ पे एको वन वरना एको ज़ीरो। इधर आकर रिफ़्रेश करते हैं, ट्राई कर लेते हैं, इसको रिमूव किया तो देखिए यूज़र रिमूव हो गया और हमारा जो ये टेबल है वो रिफ़्रेश हो गया। तो इस तरीके से यूज़र्स का जो मैनेजमेंट है वो आप कर सकते हो। नेक्स्ट बात आती है कि अगर बहुत ढेर सारे यूज़र्स हो जाएंगे तो हमें उसे ढूंढना पड़ेगा, सर्च करना होगा कि अगर कोई यूज़र को लेके मतलब किसी ने कह दिया कि हाँ अकाउंट हमारा डिलीट कर दो या किसी यूज़र को ढूंढना है तो कैसे ढूंढोगे आप। तो सर्चिंग का जो फीचर है वो यहाँ पर हम इम्प्लीमेंट करना आप सीखेंगे। ध्यान दीजिएगा कि आपको यहाँ पर सीखने को क्या मिल रहा है, इंस्टेड कि आपका बस प्रोजेक्ट बन जाए। आपने क्या क्या चीज़ें सीखी एक लैंग्वेज में वो आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। प्रोजेक्ट तो बन ही जाना है। यहाँ पे एक इनपुट ले लेंगे हम, इसका जो टाइप होगा वो हो जाएगा टेक्स्ट। देन इसके अंदर हम कुछ क्लासेस दे देंगे, form dash control shadow dash none, फिर W dash twenty five with कम हो जाएगी थोड़ी सी, आप कह सकते हो twenty five percent, shadow dash none हो गया है। देन इसके बाद एम एस डैश ऑटो, यानी कि लेफ़्ट साइड की जो स्टार्टिंग की लेफ़्ट साइड की मार्जिन है वो ऑटो हो जाए, ठीक है। और यहाँ पे एक प्लेस होल्डर भी डाल देते हैं।
यहाँ पे लिख देते हैं type anything to search, type to search तरीके से। अब इसका आउटपुट देख लेते हैं तो कुछ इस तरीके से हमें आउटपुट मिल रहा है। अब हम चाहते हैं यहाँ पे जब हम कुछ लिखें तो वो सर्च होना चाहिए। तो हमने कहा कि इसमें एक फंक्शन लगा दो, या सॉरी, तो हमने कहा कि इसमें एक इवेंट हैंडल लगा दो ऑन इनपुट, कि जब भी इसमें कोई भी डेटा हम इनपुट करें तो एक फंक्शन कॉल होना चाहिए सर्च अंडरस्कोर यूज़र नाम का, और उसके अंदर करना क्या, दिस डॉट वैल्यू को पास कर देना, यानी कि इस इनपुट फील्ड की उस टाइम पे जो भी वैल्यू होगी, जो भी आपने टाइप किया होगा वो यहाँ पे चला जाएगा। दिस मतलब क्या है, ये इनपुट फील्ड, दिस का मतलब यही होता है ये इनपुट फील्ड जिसमें जो भी एक्शन हो रहा है, ठीक। तो ये इनपुट फील्ड की जो भी वैल्यू है वो उस फंक्शन में पास हो जाएगी, ठीक, जब भी आप कुछ भी इंसर्ट करोगे। अब ये फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पर, रिमूव यूज़र से बाद में यहाँ पे लिख देते हैं function remove user, sorry search user. यहाँ पे टेक्स्ट लिख दो आप, चाहे वैल्यू लिख दो, जो आपको सूटेबल लगे आप लिख सकते हो। तो फिलहाल हम चाहते हैं यूज़र नेम आप टाइप करो तभी आप सर्च कर पाओगे, ठीक है। मतलब जिसको भी ढूंढना है उसका बस यूज़र नेम टाइप करो, काम आपका हो जाएगा। देन इसके बाद हमें क्या करना है, एजैक्स क्वेरी फायर करनी है। गेट यूज़र को कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर दिया। यूज़र्स वाले पे जाएगा, टेबल पॉपुलेट करनी है, हाँ टेबल पॉपुलेट करनी है, यानी कि देखिए सर्चिंग के टाइम पे क्या होगा कि जितने भी नंबर ऑफ रोज़, जैसे मान लीजिए एडी करके कई लोगों का नाम है, ठीक है, एडी वर्ड कई लोगों के नाम में मौजूद है, ठीक, तो होगा क्या कि उतने ही नंबर ऑफ रोज़ हमें दिखनी चाहिए, इसलिए यहाँ पर हम टेबल को ही हमेशा पॉपुलेट करेंगे, है ना, कि जब भी यूज़र का जो भी डेटा लोड हो, जो भी रो मिलेगी हमें, उसमें हमें इसी को चेंज करना है, ये जो हमारे टेबल रोज़ आ रही हैं। फिर गेट यूज़र की जगह पर हम लिख देंगे सर्च यूज़र, एंड यहाँ पे यूज़र नेम या सिर्फ नेम लिख देते हैं, इक्वल्स टू प्लस यहाँ पे यूज़र नेम, इतना कर दिया। इसको चाहो तो आप कोलैप्स कर दो फिलहाल के लिए। इधर आ जाते हैं, यहाँ पर हमें क्या करना है कि ये जो फंक्शन है ना गेट यूज़र्स वाला, इसी को कॉपी कर लो, यहाँ पे नीचे पेस्ट कर दो। इसके बाद गेट यूज़र्स की जगह पे हम लिख देंगे क्या, सर्च यूज़र। देन इसके बाद अब यहाँ पे हमें ज़्यादा चेंजेस नहीं करने हैं, हमें सिर्फ एक चेंज करना है। और वो चेंज क्या है कि हमें सेलेक्ट ऑल के बजाय सेलेक्ट फंक्शन को कॉल करना होगा, ठीक। अब इसके अंदर हमें तीन चीज़ें पास करनी है, पहली तो एसक्यूएल क्वेरी, फिर वैल्यूज़ और किस टाइप की वैल्यू है वो। तो हम पहले क्वेरी लिख देते हैं और यहाँ पे F R M data equals to, इस बार हमारे पास क्या हो रहा है, देखिए डेटा भी आ रहा, यूज़र जो भी सर्च करेगा ना वो हमारे पास आएगा, तो उसको डायरेक्टली अपनी क्वेरी में लिखने के बजाय हम पहले उसे फ़िल्टर कर लेते हैं। तो फिल्टरेशन, फिल्ट्रेशन फंक्शन को कॉल किया हमने, डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट को यहाँ पे भेज दिया, डेटा फिल्टर होगा। देन इसके बाद डॉलर क्वेरी नाम का एक वेरिएबल ले लिया। क्वेरी में हमने लिखा, हमने कहा select asterisk from user cred, user cred नाम की एक टेबल है, उसमें से सारा डेटा फेच कर लेना। वेयर, हमने कहा वेयर नेम लाइक।
क्वेश्चन मार्क। अब आप सोचोगे ये लाइक क्या है, तो देखिए एसक्यूएल में जो लाइक ऑपरेटर होता है इसका काम क्या होता है कि ये ढूंढता है कोई पैटर्न। अगर आपके पास कोई पैटर्न है, उसके अंदर कोई चीज़ ढूंढनी है आपको, जैसे इस कॉलम में नेम नाम के कॉलम में कोई पैटर्न ढूंढना है, पैटर्न के हिसाब से कोई डेटा ढूंढना है या कॉलम को सर्च करना है, तो आप लाइक कमांड को यूज़ करते हो। ठीक है, तो जैसे यहाँ पर हमें क्या करना है, एक पैटर्न यानी कि जो भी हम वैल्यू देंगे वो चीज़ अगर यूज़र नेम में, जो कॉलम है नेम नाम का, उसमें अगर मैच कर रही है किसी भी यूज़र में वो नाम, वो वर्ड है जो हम सर्च कर रहे हैं, तो उसको ये सेलेक्ट कर लेगा। ठीक है, आप चाहो तो इसके बारे में गूगल कर लो कि लाइक ऑपरेटर क्या होता है एसक्यूएल में, तो आपको ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। फिर यहाँ पर हमने डॉलर क्वेरी को पास किया। डॉलर क्वेरी के बाद हमें वैल्यू पास करनी है, तो हमें हमने कहा था ना कि लाइक में हम डायरेक्टली क्या लिखेंगे, ये हम डायरेक्टली यहाँ पे जो सर्च कर रहे हैं वो नहीं पास करते हैं, हमें एक पैटर्न देना होता है। तो दो बार अगर हमने परसेंटेज लगाया और इसके बीच में अगर हमने लिख दिया डॉलर एफ आर एम डेटा का, यहाँ पर लिख देते हैं हम नेम, ये नेम नाम का इंडेक्स आ रहा था ना, इसको डबल कोट्स में कर देते हैं पूरे को। तो ये क्या करेगा, ये पूरे नेम नाम के कॉलम में देखेगा कोई ऐसा यूज़र है जिसके नाम में ये इंडेक्स में जो भी हमने इनपुट किया है, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे ए डी लिखा है, तो ये देखेगा कि जितने भी कॉलम्स हैं क्या उसमें ए डी कहीं पे लिख के आ रहा है। ठीक है, अगर जैसे इस नेम के अंदर ए डी कहीं पे लिखा हुआ है तो उसको सेलेक्ट कर लेगा ये। यहाँ पे हमने दो परसेंटेज लगाए हैं, इसका सिंपली मतलब ये है कि इस नेम नाम के कॉलम में जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है, जितने भी रोज़ हैं उनके में किसी भी जगह पे, किसी भी पोजीशन पे, चाहे स्टार्टिंग में चाहे एंडिंग में, कोई ज़रूरी नहीं है कि ए डी से नाम शुरू हो रहा हो, ऐसा कुछ नहीं, या ए डी से नाम ख़त्म हो रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं, मतलब बीच में भी कहीं मिल जाएगा ना ए डी, तो उस रो को बस सिंपली सेलेक्ट कर लो। ठीक है, ये इसका मतलब है। बाकी का कोड एज इट इज़ लिखा रहेगा, उससे आपको कोई मतलब नहीं है। इधर आकर रिफ़्रेश कर लो, यहाँ पे हमने लिखा ए, देखिए रो गायब हो गई। क्यों गायब हो गई? क्योंकि यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे ए लिखा है क्या? नहीं लिखा। लेकिन अगर हमने लिख दिया डब्लू ई बी, अब इसके बाद अगर हमने लिख दिया टी, तो देखिए डब्लू ई बी के बाद टी मौजूद ही नहीं है हमारे किसी भी नाम में। ठीक है, तो इस तरीके से आप सर्च ऑपरेशन को यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हो। ठीक, तो आई होप हमने काफ़ी सारी चीज़ें सीख ली आज कि किस तरीके से सर्चिंग करनी है, किस तरीके से डेटा को दिखाना है, एक्टिव इनएक्टिव। मान लीजिए किसी यूज़र को हम ढूंढ रहे होंगे तो अब यहाँ पे आराम से ढूंढ सकते हैं, देन उसको एक्टिव या इनएक्टिव कर सकते हैं। ठीक है, और ये टेबल कितनी भी लंबी हो सकती है, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक, हम जब भी किसी यूज़र को अगर हमें बैन भी करना होगा तो यहाँ से हम ढूंढ के ही करेंगे। तो आई होप इस वीडियो में आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आई हो, और इनकेस कोई भी चीज़ नहीं समझ में आती है तो आप कमेंट में आप पूछ सकते हो।